वक्त की बड़ी खबर आपको एक बाद फिर बता दें कि बैठक विज्ञान भवन में शुरू हो गई है सात्वे दौर की ये बापचीत है सात्वी बार किसानों के नुमाइंदे और सरकार की तरफ से खुद क्रिशे मंत्री नरेंदे सिंग तोमर इस बाठक में शामिल होने जारे हैं सबके निगाहें की क्यूई हैं आज की इस बाठक पर देखना ये है कि क्या इस बाठक के बाद कोई समधान निकलता है क्या सरकाराच शुकेगी या फिर आज किसान रुकेंगे क्योंकि अभी तक किसी तरह के ऐसे संकेत नहीं मिले हैं जिससे ये लगे कि आंदोलन अभी थम जाए हमारे साथ लगातार जैसे हम आपको दिखा रहे हैं कि पलपल की अपडेट हम आपको दिखा रहे हैं क्या उमीद हैं क्या आज इस बैठक के बाद कोई नया रास्ता निकलेगा जी रवी दिखिया हमने सवेरे भी कई किसानों से बात की और उनकी मांग तो यह कि जब तक कानून रद नहीं तब तक यह आंदोलन जारी जाएगा लेकिन आज की बैठक कि आज की बैठक के दो लगतार दो दिन पहले मंत्रियों की आपस में मंत्रना हुई है कि आज की बैठक को क्या फैस्टा लेंगे क्या उनको बताएंगे लेकिन किसान संग्ठन अपनी बातों पर अड़े हुए हैं लगतार ये बात कह रहे हैं कि चाहे दोजार चौबिस आ ज मंत्री ने आपस में मंत्रना की जरूर कोई ऐसा सुझाओ को जैसा पस्ताओ फिर से आज नई बात किसानों के सामने रखी जाएगी ठीक है ठीक है प्रिशानत अपने दर्शकों को आपको थोड़ा सा रोक रहा हूं ये लाइव तस्वीरें हम आपको विज्ञान भवन के अंदर के दिखा रहे हैं आप देख सकते हैं कि वहां पर सरकार के नुमाइंदे किसान संगठन सभी मौजूद हैं ये बैठक वहां पर शुरू हो गई है देखना ये है कि इस बैठक का नतीजा आज क्या निकलेगा दोपहर दो बज़े ये बैठक शुरू होने थी खुद क्रेशी मंत्री नरेंदर सिंग तोमर वहां पर मौजूद है इस बैठक की अद्रक्षता करने हैं आप देख सकते हैं और आपको लगातार हम एक एक अपडेट किसान अंदोल से जुड़ी हुई लगातार दिखा रहे हैं पहिदर किसान नेता राकेश टिकैट का भी बयान सामनी आगया है टिकैट ने काया कि कानून वापसी से कम हमें कुछ भी मंजूर नहीं राकेश टिकैट से बाचीत की हमारे समवाता प्रवाकर मिश्राने तो यह इतने दिन में जो ये छे राउन की बारता हुई और आज में कुछ अंतर समझ बेसे आ रहा है कानून वापसी इस बीश्मे बादशीत के क्रम में यह जो इतना समय जो अंतराल हुआ कुछ संकेत मिला है कि सरकार कहीं सरकार कहा मिली सरकार को ढूंड रहे हैं उम्मेद है यह बहुत दिन से आप भी सुनते आ और हमें भी उमीद है और पूरे देश को भी उमीद है कि आज कुछ ने कुछ समाधान निकल जाना चाहिए और समाधान निकल जाए वही देश के लिए बेतर है सरकार के लिए बेतर है और किसानों के लिए बेतर होगा झाल झाल